बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के हमारे इस व्लॉग में आप देख सकते हैं कि हमने किया है डिनर, जो कि बड़ा ही अच्छा और मज़ेदार है। मैंने ये सारी तमाम चीज़ें बनाई हैं घर में। वीडियो मैंने ज़्यादा अपलोड इसलिए नहीं की क्योंकि ऑलरेडी मैं अपने चैनल पे चने वाले चावलों की और ये सारी वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ। तो चले करते हैं स्टार्ट। ये है जी कीमा। ये मैंने कीमा लिया है। आज हम मटर और कीमा बनाएंगे अपने किचन में। कीमा मैंने चूल्हे के ऊपर रख के उसमें मैंने दो छोटी इलायचीज़ और बाकी टमाटर, अदरक, लहसुन पे जो भी चीज़ें थी, सब्ज़ मिर्चें, नमक, वो मैंने शामिल करके उसके ऊपर रख दिया था, जो कि कीमा गल भी चुका है और वो सारी चीज़ें भी साथ गल चुकी हैं। अब मैंने ली है कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने डाला है घी और घी डालने के बाद आपको पता है कि मैं हस्ब ज़रूरत उसमें शामिल करती हूँ गरम मसाला, जो कि मैंने इसमें शामिल कर दिया है। साथ ही उसमें मैंने शामिल कर दिया है हमारा उबला हुआ कीमा। तमाम चीज़ों के साथ उबल चुका है। इसमें आपको नज़र भी आ रहा है टमाटर, अदरक, लहसुन और हर चीज़। अब इसको भूनेंगे थोड़ी देर। साथ ही मैंने इसमें शामिल कर दिया है हल्दी पाउडर, सुरख मिर्च और नमक, क्योंकि अल्ताफ़ साहब बोलते हैं कि ज़्यादा मसाले खाने में इस्तेमाल नहीं किया करो। मैंने कहा ठीक है जी, नहीं करती। तो अब मैंने इसमें शामिल कर दिए हैं मटर। मटर मैंने आधा किलो मटर लिए थे, वो मैंने रख दिए हैं, उसमें शामिल कर दिए हैं। अब इनको बहुत अच्छे तरीके से भूनना है, लेकिन भूनने से पहले मैं थोड़ा सा पानी इसमें शामिल कर देती हूँ ताकि जो हमारे मटर हैं ना वो थोड़े से गल जाएं। जब मटर गल जाएंगे तो फिर मैं इसको भूनूंगी। आप देख सकते हैं कि मटर जो है ना वो गल चुके हैं। अब मैं इनको आहिस्ता आहिस्ता हल्की आंच पे अच्छे तरीके से भून लूँगी, क्योंकि जितना आप कीमा और मटर को ज़्यादा देर तक भूनेंगे उतने ही वो मज़ेदार और टेस्टी बनेंगे। तो माशाल्लाह मेरा जो सालन है ना वो पक्के हो गया है तैयार। तो अब मैं इसको निकालती हूँ एक डोंगे में और इसको ले चलते हैं अंदर दस्तरखान पर, जहाँ पे अल्ताफ़ साहब वेट कर रहे हैं खाने का। वो कहते हैं मुझे बड़ी भूख लगी है। मैंने कहा चलें अभी लेके आए। तो जी ये है फाइनली हमारे कीमे और मटर की लुक। अब इसको खाने लगे हैं भाई इरफान।
ये हैं जी अल्ताफ़ साहब, जिनको बहुत शदीद भूख लगी है, लेकिन मोहम्मद इखलास उनको नहीं खाने दे रहा। वो कहता है, मैंने खानी है फ़िश। तो ये दोपहर वाले दो पीस पड़े हुए थे फ़िश के, वो ओवन में करके गरम तो सिस्टर उसको निकाल के दे रही हैं कांटे, ताकि वो फ़िश जो है ना वो अच्छे तरीके से खा ले। वो मोहम्मद के इखलास को खाना खिला रही हैं और मैं मोहम्मद अल्ताफ़ को खाना खिला रही हूँ। मोहम्मद इखलास उधर खाना खा रहा है, मोहम्मद अल्ताफ़ इधर खाना खा रहा है। और भाई इरफान भाई इरफान थोड़े से शर्मीले हैं, वो वीडियो को नहीं देखते और ना ही ऊपर देखते हैं, बेशक उनको जो मर्ज़ी बोलते रहो। ये रोटी बाहर से ली है हमने, घर में नहीं बनाई क्योंकि आज बहुत थक गए थे। ये चावल हैं, मैंने चावलों की वीडियो पहले अपलोड की हुई है इसलिए नहीं की। ये हमारी मीठी सैलड है फ्रूट और वेजिटेबल्स की। ये हैं भाई, मैं उनको बुला रही हूँ, मैंने कहा सालन कैसा बना कैसा, उन्होंने ऊपर देखा भी नहीं, लेकिन अल्ताफ़ साहब ने बोला कि सालन बहुत अच्छा बना है, वेरी गुड। तो साथ ही जो अल्ताफ़ साहब करें और इखलास साहब ना करें ऐसा हो ही नहीं सकता। तो इखलास साहब ने भी कहा है वेरी गुड। ये है फाइनली हमारे खाने के बाद की सूरत हाल। तो खाना सबको बहुत अच्छा लगा। आपको कैसा लगा हमारा ब्लॉग ज़रूर बता।